तो मैं BK Dutta railway mechanical info से आज के वीडियो में आप लोगों को दिखाएंगे कि सामने देखिए एक कोच के डीबी है, DISTRIBUTOR VALVE, इसको एक कोच के हार्ट भी बोले जाते हैं। और एक ट्रेन में जितना कोचेस होता है ये सेल्फ सब कोच में एक लगते हैं, ये ब्रेक एप्लीकेशन के लिए और रिलीज के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताएंगे कि जब ब्रेक एप्लीकेशन होता है इसके मेन मुख्य जो फंक्शन होता है किस तरीके से करते हैं और ब्रेक रिलीजिंग में किस तरीके से करता है, इसके यूनिट क्या है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दीजिए, कमेंट करिए कमेंट बॉक्स में कुछ जानकारी रहने से। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करते हैं। ये डीबी का आज मुख्य फंक्शन क्या करता है, जब एक ब्रेक एप्लीकेशन होता है और जब ब्रेक रिलीज होता है उस दौरान, और इसके जो यूनिट होता है किस तरीके से काम करता है। ये ऑक्सिलरी रिजर्वर 200 लीटर के, इसके पाइप देखिए आके कॉमन बैकेट पाइप में इधर आके रखा हुआ है। इधर से देखिए ब्रेक सिलेंडर का पाइप निकला हुआ है और इधर देखिए इधर कंट्रोल रिजर्वर ये पैसेंजर के लिए 9 लीटर का होता है और ये ब्रेक पाइप का कनेक्शन आपके डीबी में आके रखा है। ये इसका मेन फंक्शन, मतलब A R, C R, D V और आपके बीसी ब्रेक सिलेंडर, ये मेन जो है मुख्य काम ये डीबी से किया जाता है। जबकि नॉर्मल पोजीशन सोर्स जब 5 किलो पर सेंटीमीटर बीपी में, 6 किलो पर सेंटीमीटर जब एपी में रहते हैं और एमआर 8.5 से 10 किलो रहते हैं, उस दौरान इस बीपी का कंडीशन, गाड़ी का कंडीशन रिलीज पोजीशन में रहेंगे और उस दौरान आपके ऑक्सिलरी रिजर्वर का पोर्ट बीपी का पोर्ट में आके रुका रहेंगे और ब्रेक सिलेंडर में कोई हवा नहीं रहेंगे। ये हुआ रिलीजिंग टाइम में। अभी ब्रेक एप्लीकेशन टाइम में किस तरीके से ये डीबी काम कराएंगे मैं दिखा रहा है। ब्रेक एप्लीकेशन टाइम पकड़ लीजिए 5 किलो से ड्राइवर ने बीपी पाइप का प्रेशर को रिड्यूस किया, उस दौरान आपके डीबी में जो एक पोर्ट है, इस पोर्ट ऑक्सिलरी रिजर्वर का पोर्ट से जो कनेक्ट हुआ था वो पोर्ट को कट करेंगे। ऑक्सिलरी रिजर्वर का पोर्ट आपको ब्रेक सिलेंडर का पोर्ट से मिल जाएगा। ऑक्सिलरी रिजर्वर का हवा ब्रेक सिलेंडर तरफ दौड़ेंगे, ब्रेक सिलेंडर अप्लाई होगा और पिस्टन अप्लाई होगा, ब्रेक एप्लीकेशन होगा। तब आप मतलब समझ गए कि ब्रेक पाइप का प्रेशर रिड्यूस होने से ऑक्सिलरी रिजर्वर कनेक्ट करता है ब्रेक सिलेंडर को और ऑक्सिलरी रिजर्वर का हवा ब्रेक सिलेंडर तरफ जाते हैं और पिस्टन का स्ट्रोक होता है और ब्रेक एप्लीकेशन होता है। अभी रिलीजिंग टाइम में मैं बता रहे हैं आपको, जब रिलीजिंग होता है, जब ड्राइवर ने फिर बीपी प्रेशर को फिर से पाँच किलो पर सेंटीमीटर स्क्वायर में चार्ज करते हैं, उस दौरान आपके फिर से ऑक्सिलरी रिजर्वर का कनेक्शन डीवी पोर्ट का साथ में लिंकअप हो जाता है, बीसी लाइन को कट कर देता है और बीसी लाइन का जो पोर्ट आपको जो लाइन है ये डीवी का एग्जॉस्ट पोर्ट है, उस डीवी का एग्जॉस्ट पोर्ट से आपको वो ब्रेक सिलेंडर का हवा निकल जाता है। इस तरीके से ब्रेक रिलीज हो जाते हैं। जब रेक में जब ब्रेक एप्लीकेशन होता है, ये सेल्फ अपना काम करता है, उस दौरान ग्रेजुअली जो रिलीज होता है वो ग्रेजुअली रिलीज होने के लिए इस डीबी फंक्शन में एक्स्ट्रा एक प्रेशर आपके रिड्यूस करके वो क्विकली आपके ये ब्रेक सिलेंडर को अप्लाई करते हैं और क्विक इसको रिलीज भी करते हैं। ये ब्रेक सिस्टम में तीन से पाँच सेकंड का अंदर में आपको ये ब्रेक सिलेंडर का ब्रेक अप्लाई होंगे और पंद्रह से बीस सेकंड में इसको ब्रेक रिलीज के टाइम लेता है। ये डीबी का ही काम होता है। जिस टाइम ब्रेक एप्लीकेशन होते हैं, मतलब सोर्स या ड्राइवर का point brake BP pipe reduce करने पर, कितना रिड्यूस करने पर कितना प्रेशर आपके ब्रेक सिलेंडर तरफ जाएंगे, ये डीबी निर्धारित करता है। इसका ऊपर में आपके जो ICF हमारे जो कोच है उसके ऊपर में जितना प्रेशर ड्रॉप होंगे उसका अढ़ाई गुना प्रेशर ब्रेक सिलेंडर में जाएंगे। एक ब्रेक सिलेंडर में मैक्सिमम प्रेशर भेजने का काम जो डीबी करते हैं वो 3.88 होते हैं। LHB में तीन किलो पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर ब्रेक सिलेंडर में जाते हैं और गुड्स WAGON में जबकि एम्प्टी कंडीशन में 2.2 के प्रेशर के लोड जाते हैं ब्रेक सिलेंडर में और 3.8 आपके लोड कंडीशन में जाते हैं। इस डीबी में एक सेंसिटिविटी और इनसेंसिटिविटी दो किस्म का टेस्ट करते हैं और ये टेस्ट बहुत ज़रूरी होते हैं। ये सेंसिटिविटी टेस्ट क्या है मैं बता रहा है। सेंसिटिविटी टेस्ट जो होंगे ये डीबी के ऊपर, ये डीबी ख़राब होगा और अच्छा होगा, इसका टेस्ट होता है। सेंसिटिविटी टेस्ट 0.6 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर आपके तीन सेकंड में, तीन से पाँच सेकंड का अंदर में आपको ब्रेक एप्लीकेशन होना है।
अगर पॉइंट सिक्स प्रेशर ड्रॉपिंग में तीन से पाँच सेकंड के अंदर में ब्रेक एप्लीकेशन नहीं हुआ तो डीवी का सेंसिटिविटी टेस्टिंग फेलियर होता है। और इनसेंसिटिविटी टेस्ट जो होता है वो होता है पॉइंट थ्री ड्रॉपिंग होगा, एक मिनट का अंदर तक देखना है कि आपके कोई ब्रेक एप्लीकेशन नहीं होगा। अगर इसके अंदर में पॉइंट थ्री ड्रॉपिंग में एक मिनट में अगर ब्रेक एप्लीकेशन हुआ तो डीवी ख़राब है। सीयर पाँच किलो पर सेंटीमीटर स्क्वायर में चार्ज रहता है, जबकि पकड़ लीजिए सोर्स कट जाता है मैनुअल रिलीज के टाइम में आपके इस तरफ से आगे सीयर का प्रेशर रिड्यूस होंगे, उसके बाद में इस मैनुअल हैंडल से आपके ब्रेक सिलेंडर का हवा निकलता है। डीवी का काम है इस काम को कराने का। इस आइसोलेटिंग हैंडल है, ये आइसोलेटिंग हैंडल आपके कोई गाड़ी कभी ख़राब होने से इसको आप डमी कर सकता है। इस कोच को आप इन ऑपरेट करने के लिए आइसोलेट हैंडल उठा देने से ये आपको डीवी काम नहीं करेंगे और ये ऑन होने से डीवी काम करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था मेरा डीवी फंक्शन के शॉर्ट अवार्ड वीडियो। तो इसके बाद के वीडियो के लिए इंतज़ार करिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करिए। तब तक सुस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you for watching my video and have a good day.